होग चांती, हम सभी भगवान की महानात्मे हैं, और हमार अच्चेरा एक सुन्दर दर्पन है, उस पर यदि संतुस्ता है, उस पर यदि जुहानियत है, उस पर यदि बहुत प्रसंता है, को ये तीनों चीजे सब को बहुत आकर्षिद करती हैं, हम ध्यान दें, हम बाबा को पाकर संतुस्त हुए हैं, या हमारे कोई व्यर्थ संकल्प, हमारी कोई व्यर्थ की च्छाएं, लोगों का होने वाला हम से बुरा व्यभार, ये कहीं हमें असंतुस्त तो नहीं कर देता, सारा दिन बात करते तो नहीं रहते हमारी द्रश्टी बही ये मुखी तो नहीं है हमारी द्रश्टी आत्मा पर जाती है हम ज्यान का थोड़ा थोड़ा चिंतन करते रहते हैं यह सारा दिन ज्यान पूरी तरह से उगुला रहता है ये ध्यान रखना भी परम आवस्चक है और खुस रहना, अब ये खुसी कोई बनावती तो है नहीं, कि लाफिंग कलब की तरह जाके जोर जोर से हुस लिया जाए, ये खुसी स्वचिंतन की खुसी है, ये खुसी जान्चिंतन की खुसी है, ये खुसी स्वधियत्ताप्तियों की खुसी है, इन तीनों को हम बढ़ाते च अगर हम बहुत हलके हैं, अगर हम बहुत प्रसंद चित हैं, तो यदि कोई टेंशन से भरा हुआ व्यक्ति हमारी भास आएगा, तो वो भी रिलेक्स हो जाएगा, हमारे वाइब्रेशन समय बहुत सुन्दर बनाने हैं, आज जिस एक चीज की प्रस्टिस करेंगे वो पहले ही, मैं मास्टर सर्व शक्तिवान हूँ, और मुझा आत्मा से शक्तियों की रंग विरंगी पिछकारी सामने वालों पर फर रही है, ये होगा सभी आत्माओं को बहुत बड़ा दान और सहयोग, ये हमें पता नहीं चलेग पर इस से उन्हें बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी, हम इस तरह सारा दिन दूसरे आत्माओं की सेवा कर सकते हैं, एक संकल्प करने हम दाता हैं, हम मास्कर बाग्य विधाता हैं, हम पूरवज हैं, हमारे द्वार पर जो भी आ जाए, वो खाली न जाए, देना है, मुस्कान देनी है, श्यांती के वाइब्रेशंस देने हैं, समच्चाओं में उल्जी हुई आत्माओं को भी सकास देकर, उन्हें इससे बाहर निकालने की मदद करनी हैं, हमें दूसरों को सहयोग भी देना है, क्योंकि ये ऐसा समया दया है, जहां चलते चलते अनेक व्रामनों में भी, बहुत जल्दी उमंगुच्चा समाप्त हो जाता है, आत्माओं लोनली फीलिंग में आ जाती हैं, या हलकासा डिप्रेशन हो जाता है, या कुछ न करने की इच्छा होने लगती है, ऐसे बहुत बाते आजपल सामने आ रही हैं, या अचानक खुशीच चली गई, खेवा करने की उमंग ही नहीं रही, अंदर से ही कोई सूप सुंसन से उभरने लगा है, इन चीजों पर बहुत ध्यान रखते हुए, हमें स्वयम को इन सब चीजों से बचा के रखना है, तो विशे इस उमंग में हम सारा दिन रहेंगे, हम कोन है, हम पर किसकी नजर है, उसने हमें कितना योग्य बनाया है, उसने अपना वर्दानी हाथ हमारे सिर पर रखकर हमें सक्तियों से सजाया है, और वो हम से महानकारिये लेना चाहता है, हम तो केवल निमित हैं, बाबा हमें योग्य ताइं भी बन रहा है, और वही हम से काम भी लेगा, हमें तो केवल स्वयम को योग्य मात्र बनेना है, हम जितना योग्य बनते जाएंगे, उतना ही बाबा हमें यूज करते जाएंगे, तो आज सारा दिन हम अभ्यास करेंगे, यहां से उपर चलने का मै आत्मा, उड़ चली परमधाम, अपने खुदा दोस्त को टच किया, वाइब्रेशन्स वहरे, फिर वापिस आजे इस देह में, मुझसे चार और वाइब्रेशन्स फेलने लगे, ओम्शन्स